वोटर कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने के लिए एक न्यू वेबसाइट लॉन्च की गई है। काफ़ी लोगों ने वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन से लिंक किया था, जो कि फॉर्म नंबर एट उन लोगों ने फिल किया था, तो वो गलत था और वहाँ से आपका आधार कार्ड जो है आपके वोटर कार्ड से लिंक नहीं होगा। वो एक करेक्शन फॉर्म है और उसमें जो है आधार कार्ड वोटर कार्ड से लिंक नहीं होता है। मैंने भी ऐसे लिंक किया था, मुझे कल पता चला जब बीएलओ का फ़ोन आया कि जो है ये करेक्शन फॉर्म है, इसमें आपका आधार कार्ड आपके वोटर कार्ड से लिंक नहीं होगा। इसके लिए आपको सिक्स बी फॉर्म भरना होगा, जो कि अभी अभी आपको रिसेंटली वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन के अंदर आपको मिल जाएगा सिक्स बी। लेकिन उसमें अभी प्रॉब्लम है, जब आप वहाँ पर अपना वोटर कार्ड नंबर डालते हैं तो वो गलत शो करता है। तो मैं आपको बताऊंगा जो न्यू वेबसाइट लॉन्च की गई है तो बहुत आसान तरीका जिसमें आपको ज़्यादातर डिटेल नहीं भरनी है और आप कैसे अपने वोटर कार्ड को आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं। अगर आपने पहले किया था तो वो बिल्कुल गलत था, जो कि फॉर्म नंबर एट था। अब जो मैं आपको बता रहा हूँ वो बिल्कुल एकदम रियल है और आप चेक भी कर सकते हैं कि लिंक हुआ है या नहीं। तो चलिए फिर जानते हैं कि कैसे हम अपने वोटर कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करेंगे। तो मैं आ गया हूँ अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर और आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं। जैसे मैं करूँगा वैसे ही आपको अपने मोबाइल में करना है। जो न्यू वेबसाइट है उसका नाम है वोटर पोर्टल। सिर्फ आप जो है वोटर पोर्टल ही सर्च करें। जैसे आप ये सर्च करेंगे तो आप यहाँ पे ये वेबसाइट देख रहे हैं, voter portal dot E C I dot G O V dot in. आपको ये वाली वेबसाइट जो है वो ओपन करनी है और इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाएगी। आपको इसमें सबसे पहले ये इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि mobile number, email ID, voter ID number, password. तो सबसे पहले आपको जो है यहाँ पर अपनी एक आईडी क्रिएट करनी होगी। तो जो पहले आपकी उस वाले एन वी एस पी वाली वेबसाइट पे थी वो नहीं चलेगी, यहाँ पर आपको न्यू आईडी क्रिएट करनी होगी। तो इसके लिए आपको करना क्या है, क्रिएट एन अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप देखिए, या तो आप ईमेल आईडी डाल सकते हैं या फिर आप यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको ये देखिए सेंड ओटीपी का ऑप्शन आएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। मोबाइल नंबर पे ओटीपी आने के बाद जैसे आप ओटीपी डालेंगे और सबमिट करेंगे, फिर आपको वहाँ पर एक नया पासवर्ड क्रिएट करना होगा, जो कि आप पासवर्ड इस तरीके से बना सकते हैं। जैसे मैंने ये बनाया है Raghav one at the rate. इस तरीके से आप जो है पासवर्ड बना सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए सीधे आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है। जो पासवर्ड आपने बनाया है वो पासवर्ड आपको इस जगह पर डालकर और यहाँ पे ये जो क्वेश्चन का आंसर है वो यहाँ पर आपको देना है और फिर लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर आईडी ओपन हो जाएगी। आपके मोबाइल में किस तरीके से ओपन होगी वो आपको मैं दिखा देता हूँ। मोबाइल में आपके आईडी इस तरीके से आएगी। तो यहाँ पर आप देखिए न्यू वोटर कार्ड के लिए अप्लाई के लिए ऑप्शन मिलता है, करेक्शन के लिए मिलता है और यहाँ पर वोटर कार्ड डिलीट करने के लिए मिलता है और ये वाला ऑप्शन है आधार कार्ड लिंक करने के लिए।
इसमें जो है आप अपनी प्रोफाइल पे आ सकते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो प्रोफाइल पे आप आएंगे। प्रोफाइल पे आने के बाद यहाँ पर आप अपना वोटर कार्ड नंबर डाल के सबमिट का वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आपको और मिल जाता है वोटर कार्ड डाउनलोड करने के लिए। तो वो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से डाउनलोड हम करेंगे। तो जैसे होम वाले ऑप्शन पे हम आ जाते हैं और यहाँ पे आपको जो मैंने बताया लास्ट वाला जो है इस पर आपको क्लिक करना है आधार लिंक वाले ऑप्शन पर। इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में ये आपका यहाँ पर नाम आएगा। जैसे आप अपनी आईडी बनाते हैं तो जब लॉगिन करेंगे तो वो नाम आपसे पूछता है, तो यहाँ पर आपका नाम आएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको let's start वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में ये बिल्कुल अलग तरीका है, ये जो पहले आप लोग और वीडियो देखते आए हैं या वो तरीका नहीं है, बिल्कुल अलग तरीका है। इसके बाद आपको यहाँ पर अगर आपके पास वोटर आईडी नंबर है तो आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यस वाले पर, अगर नहीं है तो नो वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और सर्च करने का ऑप्शन आएगा। तो हमारे पास है, हम यस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। वोटर कार्ड नंबर आपको इस जगह पर डालना है जो आपका वोटर कार्ड नंबर है। डिटेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने इस तरीके का और ये इंटरफेस आ जाता है। फिर इसके बाद यहाँ पे आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपका नाम, पिताजी का नाम, यहाँ पे आपकी ये डिटेल मिल जाती है। फिर आपको सेव इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप देखिए you need to update your mobile number, तो यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर भी अपडेट कर सकते हैं। मोबाइल नंबर डालेंगे, सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको इस जगह पर डालना है। वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, मोबाइल नंबर यहाँ पे अपडेट हो गया है और वेरीफाई भी कर लेता है अगर पहले से आपने अपडेट कर रखा है। ये देखिए, ये है फॉर्म नंबर 6B और जो हम पहले कर रहे थे वो था 8, जिसमें कि पूरी डिटेल, एड्रेस वेड्रेस सब पूछा जा रहा था। हमको ये लग रहा था कि इसमें आधार कार्ड अपडेट हो रहा है, लेकिन वो अपडेट आपका नहीं होगा। अब यहाँ पर आप देखिए यस I have Aadhaar number, तो हमारे पास आधार नंबर है, तो यहाँ पर आपको आधार नंबर डालना है। इसके बाद में यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा और यहाँ पे आपका हिंदी में नाम आ जाएगा। इसके बाद आपको सेव इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में फिर आपका नाम आएगा, डेट आएगा और यहाँ पे पैलेस, तो आप जो हमारा हम अलीगढ़ में रहते हैं तो अलीगढ़ डालेंगे। फिर इसके बाद सेव इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखिए पूरा फाइनल यहाँ पर हो चुका है और यहाँ पे नाम आ चुका है और मेरा एपिक नंबर आ चुका है और मेरा आधार नंबर यहाँ पे आ चुका है। ये मतलब डॉक्यूमेंट में आधार नंबर मेरा आ चुका है। बाकी ये जो है ड्राइविंग लाइसेंस, इस पर किसी पे क्लिक नहीं होगा। इसमें लास्ट में आपको सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपका नाम होगा, मोबाइल नंबर होगा और यहाँ पर आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर हमारा जो है वोटर कार्ड आधार कार्ड से लिंक हो चुका है और यहाँ पे 6B फॉर्म है और यहाँ पर आपको एक रेफरेंस आईडी मिल जाती है जिसको आप यहाँ पे कॉपी कर सकते हैं और कॉपी करने के बाद आप चेक कर सकते हैं। आप वेबसाइट पर बैक आएंगे, ट्रैक स्टेटस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप एप्लीकेशन कंप्लेंट यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपका जो रेफरेंस नंबर है वो आप यहाँ पे पेस्ट करेंगे और इसी तरीके से आपको अपना वोटर कार्ड आधार कार्ड से लिंक करना है। डाउनलोड कैसे करते हैं वो मैं आपको इसी वीडियो में बता देता हूँ। आपको वोटर पोर्टल लिखना है और आपको डाउनलोड लिखना है।
ये चीज़ आप याद रखें, आपको ये लिखना है और ये voter portal dot E C I dot G O V dot in की वेबसाइट आएगी और नीचे आएगा डाउनलोड ई पिक, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने ये ऑप्शन आते हैं और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आप जो है पुराना भी वोटर कार्ड यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। जो मेन वेबसाइट थी पहले वाली, उस पर जो है नए वोटर कार्ड ही डाउनलोड हो रहे थे। इस पर आप अपना नया वोट, पुराना वोटर कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन उसकी शर्त यही है कि आपके वोटर कार्ड में आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए और आपका मोबाइल नंबर सिर्फ एक ही वोटर कार्ड से लिंक होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने तीन चार वोटर कार्ड में अपना मोबाइल नंबर लिखवा रखा है तो आप डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। आप डाउनलोड कर सकते हैं आप अपने रेफरेंस नंबर से, इस वाले नंबर से आप जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास आपने अपडेट कराया है या कोई कुछ कराया है तो आप इससे डाउनलोड कर सकते हैं।
ऐसे और वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को Subscribe कर सकते हैं और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.